अस्सलाम वालेकुम students, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं उम्मीद। आज lecture सीरीज़ में जिस topic को हम डिफाइन कर रहे हैं वो है theft. Theft, extortion, robbery and dacoity are connected offences. These are series of offences. Theft is least while dacoity is extreme aggravated form of this series of offence. तो आपका theft, extortion, robbery और dacoity ये बेसिकली कनेक्टेड ऑफेंस हैं, जुड़े हुए हैं। जो theft है वो इसकी सबसे कम हालत है, चोरी इस जराइम की सीरीज में सबसे कम हालत है, जबकि dacoity इसकी एग्रावेटेड फॉर्म है, इसकी बढ़ी हुई हालत का नाम है। बेसिकली जो चोर है वो माल चुराना चाहता है और किस तरीके से ये कन्वर्ट हो जाता है dacoity में, एग्रावेट करते हुए उसकी सूरत को बदल देता है, उसके नेचर ऑफ क्राइम को चेंज कर देता है, उसकी सज़ा बदल जाती है। इस बारे में ही हमने जानना है, इसको समझना है। कानून के तालिब इल्म होते हुए, स्टूडेंट होते हुए, या वो लोग जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, या आम रूटीन में वो लोग जिनके साथ ये वाक़यात, ये वारदातें रूनुमा हो जाती हैं, उन्हें भी इसके बारे में पता चलता है कि कब वो चोरी है, कब इस्तेहसाल है, कब robbery है और कब dacoity है। अगर मैं इसको एक लाइन में आपको एक्सप्लेन करना चाहूँ तो हम इसको बड़े आसानी से समझ सकते हैं। कैसे? Theft क्या है बेसिकली? आम फहम ज़ुबान में अगर हम इसको समझने की कोशिश करें, अगर कोई शख्स किसी के किसी माल को, किसी प्रॉपर्टी को, उसकी मून को, मनकूला जायदाद को, मूवेबल प्रॉपर्टी को, उसकी परमिशन के बगैर, उसकी मालिक की मर्ज़ी के बगैर या उसके लाफुल कस्टोडियन की परमिशन या मर्ज़ी के बगैर उसको मूव करता है, उसको रिमूव करता है, तो इस अमल को चोरी कहते हैं। और कानून के अंदर भी section 378 के अंदर इसको ऐसे ही डिफाइन किया हुआ है और इसकी सज़ा section 379 में भी मिल जाती है। इसी तरीके से अगर हम इसकी वजाहत करें कि कब ये जुर्म extortion में कन्वर्ट हो जाता है, extortion में कैसे कन्वर्ट होता है, अगर मैं आपको एक आम एग्जांपल से समझाना चाहूँ ये बात कि अगर कोई शख्स आया और आपको पता नहीं चला, आपकी कोई प्रॉपर्टी, आपकी मूवेबल प्रॉपर्टी, आपकी कोई पैसे, आपकी कोई चीज़, आपके जेवरात, आपको पता भी नहीं चला और वो वहाँ से उठा के ले गया, उसको उसने मूव कर दिया, तो इस अमल को हम चोरी कहेंगे। लेकिन अब वो शख्स वो चीज़ चुराने के लिए आया है, लेकिन आपसे उसका सामना हो गया और उसने साथ ही पिस्तौल निकाल लिया, उसने कहा कि दे दो नहीं तो मैं मार दूंगा, मैं आपको नुकसान पहुंचाऊंगा। तो अब आपने उस चीज़ को उसके डर, खौफ के आलम में मुब्तला होके, उसके थ्रेट में इन्वॉल्व होके, जान का ख़तरा आपको लाहक हो गया और आपने वो चीज़ उसके हवाले कर दी, तो इस अमल को इस्तेहसाल बोलते हैं, इस अमल को हम extortion बोलते हैं। और कब ये ऑफेंस कन्वर्ट हो जाता है robbery के अंदर? Robbery के अंदर ये तब कन्वर्ट होता है जब फिजिकल फोर्स ऐड हो जाए, जब theft या extortion के अंदर ऐड हो जाए यूज ऑफ फोर्स, जहां पे ताकत का इस्तेमाल आ गया, ताकत का इस्तेमाल आ जाए और कोई शख्स यही अमल करने की कोशिश करे। कैसे? अगर हम इसको दोबारा पीछे से समझने की कोशिश करें, एक शख्स आया माल चुराने की नीयत से और वो माल चुरा के ले गया तो ये चोरी हो गया, लेकिन वो आया और उसका आपसे सामना हो गया और आपने पिस्तौल निकाल लिया, गन पॉइंट पे ले लिया और उसने वो चीज़ आपके हवाले कर दी, तो यहाँ पे ये extortion हो गया, यानी कि show of force. I am using the word show of force, I am not using the word use of force, क्योंकि जैसे ही यूज ऑफ फोर्स ऐड हो गई, आपने मुजाहमत की, आपने वो माल उसके हवाले नहीं किया जो वो चुराने की नीयत से आया था, तो आपने उसको कन्वर्ट कर दिया robbery के अंदर, तो अब ये ऑफेंस robbery में कन्वर्ट हो गया। अब नंबर ऑफ पर्सन इसमें बड़े रेलिवेंट हैं। अगर एक शख्स ताकत का इस्तेमाल करके भी इस अमल को करे तो भी robbery है, दो भी करें, तीन भी करें, चार भी करें तो ये robbery ही रहेगा। और इसी तरीके से अगर इस अमल को करने में पांच या पांच से ज़ायद लोग इन्वॉल्व हो जाएं, जैसा कि section 391 में आपको इसकी मिसाल मिलती है या एक्सप्लेनेशन मिलती है, when five or more person co-jointly commits co-jointly commits robbery, it's called dacoity. जब पांच या पांच से ज़ायद लोग मिलकर robbery कमिट करते हैं तो इस अमल को dacoity कहते हैं, जो कि आपको 395 में मिल जाता है। तो अब अगर हम इस तरीके से इसको समझने की कोशिश करें, ये तो मैंने आपको ये बताया कि theft, extortion, robbery and dacoity connected offences. Theft is least while dacoity is extreme aggravated form of this series of offence. अब हम theft को और theft की डिफरेंट इकसाम को जानने की कानून के मुताबिक ताज़ीरात पाकिस्तान पीपीसी के अंदर इसको कहाँ पे डिफाइन किया हुआ है हमें पता होना चाहिए कि 378 में इसकी डेफिनेशन है, 379 में इसकी पनिशमेंट है। इसी तरीके से section 380 किसे डील कर रहा है, 381 किसे डील कर रहा है, 381 ए किसे डील कर रहा है, 382 किसे डील कर रहा है। ये सारे सेक्शंस ताज़ीरात पाकिस्तान के अंदर आपके theft को डील कर रहे हैं, लेकिन इसकी डिफरेंट नेचर्स हैं, इसकी इकसाम है, इसकी काइंड्स हैं मुख्तलिफ, उनकी सजाएं भी फिर इसी तरीके से मुख्तलिफ है उसकी नेचर के हवाले से। तो अगर हम अगर इस बोर्ड का अगर हम मुताला करें तो सबसे पहले हमें जो डिफाइन किया हुआ है section 378 पीपीसी के अंदर, वो आपके पास theft की डेफिनेशन मिल जाती है। वो क्या है? Whoever intending to take dishonestly any movable property out of the possession that person's consent move that property in order to take taking away is said to commit theft. तो वही बात जो मैंने भी आपको एक्सप्लेन की थी, अगर कोई भी शख्स जानते बूझते बदनीयती पर मुश्तमिल होके डिसऑनेस्ट होके अगर किसी की मनकूला जायदाद को किसी दूसरे के कब्जे से ले जाता है, ले जाने की नीयत से, तो इस अमल को हम चोरी कह देते हैं। इसी तरीके से 379 में इसकी फिर पनिशमेंट लिखी हुई है, जो भी शख्स theft कमिट करेगा उसको तीन साल कैद, जुर्माना, दोनों की सज़ा भी हो सकती है। भी हमें 379 के अंदर मिल जाता है जो इस तरीके से बयान कर रहा है, whoever commits theft shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 years or with fine or with both. इसी तरीके से section 380 वो डील कर रहा है आपके theft को, theft in dwelling house etcetera. अगर कोई भी घर, वो जगह जो किसी मस्कन के तौर पे इस्तेमाल हो रही है, जहां पे कोई लोगों ने रहाइश इख्तियार की हुई है, या किसी ऐसी जगह जहां पे लोगों ने अपनी किसी प्रॉपर्टी को महफूज किया हुआ है, रखा हुआ है, उस जगह पे अगर कोई शख्स चोरी करे तो फिर कैसे है? तो सारी बात वो चोरी की वही रहेगी जो भी मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया, सिर्फ सज़ा में जनाब फ़र्क पड़ जाएगा। वो है अगर कोई भी इसको करता है तो ऐसी सूरत हाल में सात साल तक की आपको कैद हो सकती है और साथ में इसमें आपको फ़ाइन भी लाजमी होगा। तो फ़र्क क्या है? मेन कंसेप्ट theft का आपका clear है, सिर्फ सज़ा में फ़र्क आ जाएगा अगर कोई शख्स किसी के घर, किसी के मस्कन या किसी जगह पे जाता है जहाँ पे उसकी कोई प्रॉपर्टी पड़ी हुई है, उसको ले जा ले जाता है। इसी तरीके से section 381, 381 पीपीसी जो है वो डील कर रहा है theft बाय क्लर्क और सर्वेंट और property in possession of master. तो ये सेक्शन स्पेसिफिकली सर्वेंट को डील कर रहा है, एम्प्लॉय को डील कर रहा है, कोई शख्स जो कि किसी मास्टर के अंडर काम कर रहा है, एम्प्लॉयर के अंडर काम कर रहा है। अब यहां पे उसको समझने की जरूरत है। आपको पता है कि जो मालिक है और मुलाजिम है, इनके दरमियान एक एतमाद का रिश्ता होता है, इनके दरमियान एक फिडुशरी रिलेशनशिप होता है, एतमाद में मबनी एक ताल्लुक होता है। मालिक ने अंधा ट्रस्ट किया हुआ होता है अपने मुलाजिम पे, इस तरह ही मास्टर ने अपने सर्वेंट पे। वो आपके साथ कहीं बाहर से नहीं आया, वो आपके घर में मौजूद है, वो आपके कारोबारी जगह पे मौजूद है। अगर वही शख्स आपके साथ चोरी करे, वही शख्स आपकी एतमाद को ठेस पहुँचाए, तो कानून उसके लिए सख्ती से निपटता है। कोई आम शख्स चोरी कर रहा था तो उसके लिए क्या सजा मैंने बताई थी section 379 में, तीन साल कैद जुर्माना या दोनों की सजा। लेकिन अगर यही काम कोई सर्वेंट कर रहा है, कोई मुलाजिम कर रहा है, तो वहां पे कानून कह रहा है कि आपको जो सजा मिलेगी वो सात साल तक की मिल सकती है, सात साल तक की कैद और लाजमी तौर पे साथ में जुर्माना भी ऐड होगा। तो इस तरीके से हमें इसके बारे में, इस सेक्शन के बारे में पता करा, पता चल गया। section 381 ए जो कि एक स्पेसिफिक सेक्शन है, लोगों की गाड़ियां चोरी हो जाती हैं, लोग किसी को उसकी व्हीकल से, मोटर व्हीकल से ओ, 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 ले जाते हैं और वहां पे तब वो शख्स किस कानून के मुताबिक डील करेगा, वो जो दरखास्त देगा वो किस कानून के तहत देगा, उस पर कौन सी दफा लगेगी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पीपीसी का जो सेक्शन है 381 ए जो है इसे डील करता है, जो कि कहता है theft of a car और अदर मोटर व्हीकल। तो जहां पे बेशक आपका स्कूटर है, आपकी मोटरसाइकिल है या आपकी कोई कार है, अगर कोई शख्स इसको चुरा के ले जाता है तो ऐसी सूरत हाल के अंदर भी जो सज़ा है वो उसको बयान कर रहा है, वो सात साल तक की आपको कैद हो सकती है जो चोर है, और इसके साथ लाजमी तौर पे उसको फ़ाइन भी होगा, लेकिन फ़ाइन की जो मालियत है वो मैक्सिमम कितनी होगी, जो स्टोलन प्रॉपर्टी है आपकी। अगर किसी की कार है, उस कार की जो भी मालियत है उस मालियत के बराबर उसको वहाँ पे जुर्माना साथ हो सकता है। अगर किसी का स्कूटर है, मोटरसाइकिल है, तो जो उसकी व्हीकल है उसकी मालियत के बराबर ये जुर्माना होगा। तो इसको भी जानने की हमें ज़रूरत थी। इसी तरीके से लास्ट में section 382 है, 382 भी theft को डील कर रहा है, लेकिन ये भी एक स्पेसिफिक सेक्शन है, वो आपको डील कर रहा है theft ऑफ ए कार और other, uh, uh, theft after preparation made for causing death, hurt और restrained in order to the committing of the theft. अगर कोई भी शख्स किसी को जान से मारने की अ, कोशिश करता है, अ, यानी कि उसके अंदर उसकी इंटेंट, वो प्रिपरेशन उसकी किस चीज़ की है कि भाई अगर उसको माल ना मिले तो वो जान से मार सकता है। उसकी प्रिपरेशन किस चीज़ की है कि अगर माल ना मिले तो वो आपको शदीद मजलूब कर सकता है, अगर उसको उसका माल ना मिले तो वो आपको इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर कर सकता है। इन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए ये स्पेसिफिक सेक्शन जो है आपके 382 में डिफाइन किया हुआ है। अब ये जो बात है ना प्रिपरेशन की, ये उसके एक्ट और कंडक्ट को शो करता है। अगर कोई शख्स राइफलों के साथ मुसल्ला होके आ गया और कोई हार्डन्ड क्रिमिनल है और पूरी प्लानिंग के साथ आए हुए हैं, तो इस बात की कोई बईद नहीं है कि अगर आपने उसको उसकी चोरी में कामयाब ना होने दिया, अगर आपने उसको माल ले जाने ना दिया, तो वो आपकी जान के दरपे पे आ जाएगा, वो आपकी जान ले सकता है, वो आपको मार सकता है। ये वर्ड जो वर्ड प्रिपरेशन का लॉ में यूज किया हुआ है, ये बताता है कि उसकी वो प्री प्लान्ड था या थे, वो वहां पे पूरी सोच के साथ आए हैं आपसे वो माल चुराने के लिए, और अगर आपने ज़रा सी भी रेजिस्टेंस की, मुज़ाहमत की, तो वो आपको आपकी जान से महरूम कर सकते हैं, आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। और ये कॉमन बात है, मुआशरे के अंदर ऐसी काली भेड़ें भी मौजूद हैं। और ऐसी सूरत हाल में सिर्फ और सिर्फ जो कानून में सख्ती की गई है ऐसे शख्स के लिए कि उसको 10 साल तक की सज़ा हो सकती है, 10 साल तक की कैद हो सकती है और साथ में लाजमी तौर पे उसको जुर्माना भी होगा। तो ये अगर मैं इसकी पनिशमेंट भी आपके लिए अगर पढ़ दूं, whoever commits theft having made preparation for causing death or hurt or restraining, uh, or restraining fear of death or hurt or restraint to any person in order to committing of such theft or in order to the effecting of his escape after committing of a theft or in order to restraining of property taken by such theft shall be punished with rigorous imprisonment for a term which may extend to 10 year and shall also be liable to fine. बहरहाल ये कोड के अंदर, सेक्शन के अंदर आपको डिफाइन किया हुआ है। आसान अल्फाज में इसकी बात इतनी सी है कि अगर कोई शख्स इसको कमिट करता है और कर, और आपको जान से नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है और उसकी प्रिपरेशन के साथ आता है, मुसल्ला होके आता है, प्लानिंग के साथ आता है, अचानक से नहीं कर रहा, तो ऐसी सूरत में 10 साल तक की कैद बामुशक्कत तक की सज़ा उसको हो सकती है और साथ में जुर्माना भी हो सकता है। उम्मीद करता हूँ कि theft के बारे में आज आपने जाना होगा। Extortion, robbery एंड dacoity को हमने इन जनरल भी डिफाइन किया है। मैं फर्दर लेक्चर्स के अंदर डेफिनेटली आपको इनके बारे में इन डिटेल भी बताऊंगा और theft के तमाम जो उसके aspects हो सकते थे मैक्सिमम, उनको हमने डिस्कस किया। शुक्रिया, थैंक यू।